हाई, मेरा नाम अनुपलाल नायक है और मैं दिपेंटिकोस्टर एसेमली स्कूल का छात्र हूँ मैंने दसवी की बोर्ट्स की परिशा में 98.6 प्रतिशस हासिल किया है और जारखंड में तीसरा स्थान हासिल किया है मैं बहुत खुश हूँ मेरी रिजर्ट्स से और मेरी परिवार भी बहुत खुश है मेरी रिजर्ट्स से कि हाद चिर्णbang एक्राइब कान गून्स कि छीपका हुआ, था था कि बोर्ट से की जाएंगे कि पर जैसे जैसे जईसे उब बिगते गए मेरे में भी कॉन्फिटलेंस आथा गया कि हां अश्ताय जा रहे हैं मैं काफी संतोर। था जैसे इस तरह से मेरे उठाय है थे में मैं शियूर था कि marks अच्छे ही आएंगे मैंने रेक्यूलरली सारे classes की और classes के बाद उनका revision किया और pre-board से पहले ही मैंने पूरा syllabus ख़तम कर लिया था ताकि pre-board में अच्छे से अच्छे test दे सकूँ और उसके बाद pre-board के बाद मैंने सिर्फ sample paper सॉल्ब किया बोड पी लिये और फिर सारा से रेक्यूलर बस टेस्ट से पहले revise किया मैंने आगे की पढ़ाई के लिए PCM लिया है with computer science और मैं अभी IIT के लिए तयारी कर रहा हूँ और मेरा लक्ष है किसी अच्छे IIT college से इंजिनियरिंग करने का है अपने सक्सेस का सारा स्ट्रे मैं अपने family, अपने teachers और खास करके अपनी principal member देना चाहता हूँ उन्होंने इस result को लाने में मेरी बहुत साहता ही और उनका बहुत बढ़ा यूदा मेरे स्कूल में दो बार pre-board की परिक्षा हुई जिसके कारण सारा syllabus मैंने दो बार पढ़ लिया और बूरी syllabus की टेस्ट भी मैंने दो बार दे दी जिसके कारण बोर्स के लिए कापी अच्छी preparation हो गई जो बच्चे अगले साल बोर्स की परिक्षा में अफेर होने वाले उनके लिए मैं यही कहना चाहूगा कि लॉंगडाउं के कारण आपको बहुत अच्छा अफसर मिल गया है कि आप पूरी पढ़ाई आराम से कर सकते हैं तो खास कर कि NKRT पर ज्यान ले सांपर पेपर सॉ मैंने अनुषार मोबाईल पोन चलाना कोई गरत बात नहीं है इसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर आप मोबाईल को लिमेटेट टाइम में यूज कर रहे हो और अपना जालतर समय पढ़ने पर दे रहे हो और उसके बाद की मोबाईल अपना स्ट्रेस रिलिभ करने के लिए तुससे कोई दिकत नी होगी आपको आपस अपना जाला से जाला समय पढ़ाई पढ़ देने की कोशिश करें और अपना सेहत का देहार रचेंगे थैंक्यू